जहानाबाद में नवरात्र पूजा शांति के साथ सौहार्दपूर्ण माहौल में संपन्न हुआ। इस दौरान तमाम अधिकारी पूजा पंडालों के बीच भक्तों की सेवा में लगे रहे। प्रशासनिक महकमे के साथ साथ जनप्रतिनिधि भी इस दौरान माता के भक्तों की सेवा में और विभिन्न पूजा पंडालों में घूम घूम कर माता का आशीर्वाद लेते नजर आए। जहानाबाद विधायक सुदय यादव की बात करें तो वो सप्तमी से ही जहानाबाद के अलग अलग दुर्गा पूजा पंडालों में देर रात तक विधि व्यवस्था को देखते रहे और माता के भक्तों की सेवा में लगे रहे। सभी पंडालों में भ्रमण करते हुए किसी भी तरह के उत्पन्न हो रही छोटी से छोटी समस्या की जानकारी लेते और उसे पूरी तत्परता से दूर करने की कोशिश करते नजर आए। इस बीच कई बच्चों को भी जो मेला में घूमने आए अपने परिजनों से बिछड़ गए थे, उन्हें विधायक ने अपने सहयोग से परिजनों से मिलवाया। इसके लिए ग्रामीण क्षेत्र से आने वाले परिवार वालों को फोन कर कर के विधायक ने उनके बच्चों से उन्हें मिलवाया। दशहरा के दिन खास अपने अंदाज में नजर आए विधायक सुदय यादव। इस दौरान आम लोगों से घुलते मिलते नजर आए और विभिन्न पूजा पंडालों में माता का आशीर्वाद लेने के लिए भी घूमते दिखे। इस दौरान किसी भी तरह के समस्या का समाधान करने की हर संभव कोशिश करते नजर आए। मेला घूमने के बाद विधायक सुदय यादव अपने सहयोगियों के साथ मेला घूमने का थकान भी दूर करते नजर आए। आम लोगों के बीच बेहद आम अंदाज में वो जलेबी और चाट के दुकान पर पहुँचे और वहाँ अपने तमाम सहयोगियों के साथ जलेबी और चाट का लुत्फ उठाया आम लोगों के बीच बैठकर। जहानाबाद में विधायक सुदय यादव का ये अंदाज चर्चा का भी विषय बना रहा।